कंगना और ऋतिक रोशन के बीच पिछले एक साल से चल रहा विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है...जांच कर रही पुलिस और ऋतिक के बयान ने मामले को और उलझा दिया है...दरअसल मुंबई पुलिस ने एक बयान दिया है और कहा है कि कंगना ऋतिक के बीच चल रहे विवाद में पर्याप्त सबूत नहीं मिले, जिसके कारण केस को बंद किया जा रहा है...लेकिन इस बीच ऋतिक रोशन की लीगल टीम की ओर से एक चौंकाने वाला बयान सामने आया है...लीगल टीम का दावा है कि कंगना ऋतिक विवाद की जांच बंद नहीं हुई है, बल्कि उसकी इन्वेस्टिगेशन अभी भी चल रही है और जल्द ही सच्चाई सामने आएगी...वहीं इस मामले की जांच कर रहे अधिकारी के अनुसार ऋतिक की मेल आईडी का सर्वर यूएस का है, जिसकी वजह से भारत में इस मेल आईडी से कुछ भी खोज पाने में हम असमर्थ हैं और ये पता लगाना मुश्किल है कि उसका इस्तेमाल कौन कर रहा था...आपको बता दें कि बॉलीवुड की क्वीन कंगना रनौत ने दावा किया था कि वो और ऋतिक एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में थे...यहाँ तक कि ऋतिक ने उन्हें कई मेल्स भी किए थे, जिसके बाद ऋतिक ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई कि उनके नाम से कोई कंगना को फर्जी मेल्स भेज रहा है...इतना ही नहीं, कंगना ऋतिक ने एक दूसरे पर कई आरोप भी लगाए, यहाँ तक कि कानूनी नोटिस भी भेजा...सेलिब्रिटीज की इस जंग को खत्म करने के लिए मुंबई पुलिस हर संभव कोशिश कर रही है, लेकिन मामला शांत होता नहीं दिख रहा है...फिलहाल ऋतिक आने वाली फिल्म काबिल की शूटिंग में व्यस्त है, जो अगले साल जनवरी में रिलीज होगी। तो वहीं कंगना विशाल भारद्वाज की फिल्म रंगून में नजर आएंगी। देखते रहिए DB Live.